नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। देश में सैयद मुश्ताक अली टी-20 ट्रॉफी शुरू हो चुकी है। अलग अलग राज्यों की टीमों के बीच रोजाना टी ट्वेंटी का घमासान देखने को मिल रहा है। महामारी के बीच लंबे समय के बाद देश में शुरू हुए इस क्रिकेट सीरीज में हर खिलाड़ी अपना सर्वश्रेष्ठ देकर चयनकर्ताओं को प्रभावित करने में लगा हुआ है। इसी क्रम में बुधवार को एक नया इतिहास रचा गया, जब मेघालय के विकेटकीपर और कप्तान पुनीत बिष्ट ने चौकों छक्कों की बरसात करते हुए एक नया विश्व कीर्तिमान बना दिया। उन्होंने मिजोरम के खिलाफ मैच में चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए मात्र इक्यावन गेंदों पर 146 रनों की नाबाद पारी खेली। पुनीत बिष्ट ने अपनी आतिशी पारी के दौरान छह चौके और सत्रह गगनचुंबी छक्के जमाए। उन्होंने सिर्फ छक्कों की मदद से ही 102 रन बनाए। यही नहीं, अगर बाउंड्री की बात करें तो पुनीत ने 146 रनों की पारी में 126 रन सिर्फ चौके छक्कों से ही बनाए। उन्होंने ये रन दो सौ छियासी के स्ट्राइक रेट से बनाए। बिष्ट की इस पारी की बदौलत मेघालय ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में 230 रनों का विशाल स्कोर खड़ा कर दिया। मेघालय के इस 34 वर्षीय विकेटकीपर बल्लेबाज ने अपनी तूफानी पारी के साथ ही एक बड़ा रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया। वो अब टी ट्वेंटी क्रिकेट में सर्वोच्च स्कोर बनाने वाले विकेटकीपर कप्तान बन गए हैं। उनसे पहले ये रिकॉर्ड टीम इंडिया के स्टार खिलाड़ी के एल राहुल के नाम दर्ज था। राहुल ने किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से खेलते हुए आईपीएल 2020 में आरसीबी के खिलाफ 132 रनों की पारी खेली थी। वहीं इस मामले में तीसरे नंबर पर झारखंड की तरफ से खेलने वाले ईशान किशन हैं, जिन्होंने 2019 में 113 रनों की नाबाद पारी खेली थी। दिलचस्प बात यह है कि टी ट्वेंटी का यह रिकॉर्ड तीनों बार भारतीय विकेटकीपरों ने ही बनाया है और बिगाड़े भी हैं। इस उपलब्धि को आज तक कोई अन्य खिलाड़ी हासिल नहीं कर पाया था। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।